Hello everyone, welcome to Engineers Education Point. In this video we are going to learn about Hay's bridge. हम लोग हे ब्रिज के बारे में पढ़ेंगे। तो हे ब्रिज जो है ये मॉडिफिकेशन है मैक्सवेल इंडक्टेंस कैपेसिटेंस ब्रिज का। अगर आप मैक्सवेल इंडक्टेंस कैपेसिटेंस ब्रिज देखे हैं तो ये जो आर्म है उसमें आर फोर और सी फोर क्या था, पैरेलल में लगा हुआ था। वही हे ब्रिज में क्या होगा, आर फोर और सी फोर जो है ये सीरीज में लगा रहता है। बस यही मॉडिफिकेशन है। कह रहा है Hay bridge is use for the measurement of self inductance of high Q coil. हम लोग मैक्सवेल ब्रिज से मीडियम क्यू कॉइल को मेजर करते हैं, वही हे ब्रिज की मदद से हम लोग हाई क्यू कॉइल को मेजर करते हैं। ऑब्जेक्टिव का फेमस क्वेश्चन है, याद रखिए। हे ब्रिज से हम लोग सेल्फ इंडक्टेंस मेजर करते हैं हाई क्यू कॉइल का। It is modification of Maxwell bridge. जो मैक्सवेल इंडक्टेंस कैपेसिटेंस ब्रिज है उसी का ये मॉडिफिकेशन है। Where a resistance is connected in series with the standard capacitor in one of the arm, जिसमें क्या होता है, जो रेसिस्टेंस है आर फोर उसको जो स्टैंडर्ड कैपेसिटर सी फोर है दोनों को सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। Instead of a resistance in parallel with the capacitor like in Maxwell bridge. Maxwell inductance capacitance bridge में हम लोग क्या देखे, सी फोर जो आपका कैप-, स्टैंडर्ड कैपेसिटर और रेसिस्टर दोनों क्या था, पैरेलल में कनेक्टेड था। वही हे ब्रिज में क्या है, उसी को मॉडिफाई कर दिया गया है और आर फोर और सी फोर जो है इसको सीरीज में लगाया गया है। अब देखिए बाकी सब चीज सेम है, आर वन और एल वन अननोन है, ये आपका आर टू है, आर थ्री है, आर फोर है, सी फोर है। यहाँ पे जो सप्लाई वोल्टेज है वी ए सी है, इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वी वन है, इसके क्रॉस वोल्टेज वी थ्री है, इसके क्रॉस वोल्टेज वी टू है, इसके क्रॉस वोल्टेज वी फोर है। और वी फोर इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये कैपेसिटर के क्रॉस जो वोल्टेज है वी सी है और रेसिस्टेंस के क्रॉस जो वोल्टेज है वी आर है। Means V four equal to क्या हो जाएगा, वी सी प्लस वी आर हो जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं बैलेंस कंडीशन में क्या होता है। Z one Z four equal to Z two Z three, यही होता है एसी ब्रिज बैलेंस का कंडीशन। तो Z one equal to Z one Z four equal to Z two Z three होता है। अब देखिए यहाँ पे जेड वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, Z one equal to R one plus J omega L one, ये आपका जेड वन है, ये आपका जेड टू है, जेड थ्री जेड फोर। उसी तरह जेड टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, R two Z three equal to क्या हो जाएगा, आर थ्री, और जेड फोर इक्वल टू क्या हो जाएगा, जेड फोर इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर फोर, दोनों क्या है सीरीज में है, तो R four plus One by J omega C four, इसको क्या लिख सकते हैं, आर फोर प्लस यहाँ पे माइनस जे बट्टे ओमेगा सी फोर लिख सकते हैं, क्योंकि वन बट्टे जे को आप माइनस जे लिख सकते हैं, क्योंकि वन बट्टे जे इंटू जे से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कीजिए क्या आ जाएगा, जे बट्टे J square, J square equal to क्या होता है, माइनस वन, तो माइनस जे आप लिख सकते हैं, वन बट्टे जे को माइनस जे लिख सकते हैं। तो बस वही किए हैं, क्योंकि कैपेसिटिव रिएक्टेंस हम लोग लेते हैं, कैपेसिटिव रिएक्टेंस क्या होता है, one by J omega C, इसीलिए one by J omega C four लिखे हैं, कैपेसिटिव रिएक्टेंस लिखा जाता है। अब देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए जेड वन इक्वल टू क्या है, R one plus J omega L one है, R one plus J omega L one, तो जेड वन हो गया R one plus J omega L one. Z four क्या है, R four minus J by omega C four, तो R four minus J by omega C four equal to Z two Z three. Z two कितना है आर टू और जेड थ्री कितना है आर थ्री, तो R two into R three. अब क्या करना है, इसको सेपरेट करना है, पहले तो कैलकुलेट कर लीजिए और फिर क्या कीजिए, रियल और इमेजिनरी पार्ट को, पार्ट को सेपरेट कर दीजिए। तो देखिए अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या आ जाएगा, R one R four, R one R four plus इसको, इसको कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, माइनस हो जाएगा, माइनस जे आर वन बट्टे क्या आ जाएगा, ओमेगा सी फोर। उसके बाद चलिए इसका कीजिए तो क्या आ जाएगा, plus J omega R four L one या एल वन आर फोर जो भी लिखिए, आर फोर एल वन, फिर इसको, इसको कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस जे जे है तो क्या हो जाएगा, minus J square minus J square omega L one, omega L one बट्टे क्या आ जाएगा, omega C four, omega C four. देखिए ओमेगा ओमेगा कट गया, जे स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, माइनस वन होता है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे, प्लस हो जाएगा। तो आपको क्या आ जाएगा यहाँ पे, R one R four minus J R one omega C four plus J omega R four L one plus J square equal to minus one होता है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो प्लस एल वन बट्टे सी फोर आ जाएगा, एल वन बट्टे सी फोर आ जाएगा, equal to R two R three. यहाँ पे देखिए R one R four minus J R one omega C four plus J omega L one R four plus L one C four equal to क्या आ जाएगा, आर टू आर थ्री। अब यहाँ पे क्या कीजिए, रियल को एक साथ कर लीजिए और इमेजिनरी को एक साथ कर लीजिए। तो देखिए ये टर्म रियल है इसमें और ये टर्म रियल है और इधर ये टर्म रियल है, तो R one R four plus L one बट्टे सी फोर इक्वल टू क्या आ जाएगा, आर टू आर थ्री।
अब यहाँ से R one equal to क्या आ जाएगा, आर वन इक्वल टू ये इधर जाएगा तो प्लस में है तो इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। R two R three minus L one बट्टे सी फोर इक्वल और बट्टे आर फोर हो जाएगा। तो यहाँ से आपको आर वन का वैल्यू निकल गया। एंड जब रियल पार्ट को इक्वेट किए तो आर वन का वैल्यू आ गया। अब जब इमेजिनरी पार्ट को इक्वेट करेंगे तो एल वन का वैल्यू आएगा। देखिए इमेजिनरी पार्ट क्या है इसमें, इमेजिनरी पार्ट क्या है, ये इमेजिनरी है, ये इमेजिनरी है और इधर इमेजिनरी कुछ नहीं है तो जीरो हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे देखिए J omega L one R four minus J R one बटे omega C four equal to zero हो जाएगा इमेजिनरी पार्ट। तो यहाँ से इसको इधर ले जाइए, यहाँ माइनस है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो J omega L one R four equal to क्या हो जाएगा, जे आर वन बटे ओमेगा सी फोर। और यहाँ से देखिए एल वन इक्वल टू क्या आ जाएगा, यहाँ से जे जे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। और एल वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, L one equal to R one बट्टे omega square R four C four, ये आपका आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, यहाँ से एल वन निकालिए तो ये आ जाएगा। अब क्या करना है आपको, सॉल्विंग we get. अब देखिए ये जो आर वन है इसमें क्या है, एल वन भी है, एल वन हम लोग जानते हैं अननोन है तो वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगा। अब क्या कीजिए, ये जो एल वन है उस पे ये वैल्यू को पुट कर दीजिए। क्या करना है, ये जो एल वन है उसमें ये वैल्यू को पुट कर दीजिए। चलिए पुट करते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो यहां पे अगर पुट करेंगे आर वन इक्वल टू क्या है, R two R three minus L one के जगह पे क्या लिखेंगे, दिस, ये वाला लिखेंगे। तो आर के टर्म में सब आ जाएगा। तो एल वन के जगह पे आर वन बटे omega square R four C four और बटे सी फोर है तो सी फोर स्क्वायर हो जाएगा और बटे आर फोर हो जाएगा। अब क्या करना है, इसका बटा पर का घटाव है कर लीजिए। तो आर वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको कीजिएगा तो omega square R four C four square R two R three minus क्या हो जाएगा, आर वन बटे आर फोर। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन क्या हो जाएगा, R one R four equal to क्या हो जाएगा, omega square R four C four square R two R three minus R one. अब क्या कीजिए, आर वन को एक साइड कर लीजिए, ये आर वन है तो इधर कर लीजिए। तो आर वन अगर कॉमन लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, यहां पे आर वन को इधर कीजिएगा तो एक मिनट, यहां पे आप सही कीजिए, यहां पे देखिए ये टर्म हो गया माइनस ये बट्टे ये आ जाएगा ना, omega square R four C four square और बट्टे आर फोर होगा, तो आर फोर बट्टे आर फोर है मीन्स आप मल्टीप्लीकेशन में तो क्या आ जाएगा, one by R four, one by R four हो जाएगा यही। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, आर वन इक्वल टू आपका आ गया omega square R four C four square R two R three minus R one बट्टे नीचे क्या आ जाएगा, omega square R four square C four square. अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, Omega square R four square C four square R one is equal to omega square R four C four square R two R three minus R one. अब क्या कीजिए, आर वन को इस साइड लाइए और कॉमन ले लीजिए आर वन। तो आर वन कॉमन लीजिएगा तो क्या बचेगा, omega square R four square C four square plus one equal to ये वाला टर्म बचेगा omega square R four C four square R two R three. यहाँ से आर वन इक्वल टू अब क्या आ जाएगा, अब आर वन इक्वल टू आ जाएगा आपका omega square R four C four square R two R three बट्टे नीचे में क्या आ जाएगा, वन प्लस कीजिए या one plus omega square R four square C four square, यही आएगा ना। देखिए यहाँ पे क्या आ गया, आर वन इक्वल टू क्या आ गया, omega square R four C four square R two R three बट्टे one plus omega square C four square R four square आ गया इतना। अब देखिए ये सब वैल्यू नोन है, यहाँ पे क्या था एल वन खुद अननोन वैल्यू था, तो कैसे कैलकुलेट होता आर वन, तो ये जो एल वन है उसका वैल्यू उसमें पुट कर दी, अब सब आर वन और ओमेगा के टर्म में हो गया और कैपेसिटर सी के टर्म में हो गया। अब देखिए यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, क्यू is equal to क्या होता है, पहले ही बताए Q is equal to omega L बट्टे आर होता है या one by omega C R होता है। तो यहाँ से अगर कीजिएगा तो one by Q is equal to क्या आ जाएगा, Q is equal to one by omega C R होता है, होता है ना। और यहाँ से one by Q is equal to क्या हो जाएगा, ओमेगा सी आर, और one by Q square is equal to क्या हो जाएगा, omega square C square R square, यही होगा ना। अब देखिए यहाँ पे omega square C four square R four square है, इसके जगह पर क्या लिख सकते हैं, वन बाई क्यू का स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि क्यू is equal to क्या होता है, one by omega C four R four. तो यहाँ पे आर वन इक्वल टू क्या लिखेंगे, omega square R two R three R four C four square बट्टे one plus one by Q का होल स्क्वायर। तो यहाँ से फाइनली आपको आर का वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगा। अब क्या करना है, एल का वैल्यू कैलकुलेट करना है। एल में भी यही चीज है, आपको इंडक्टेंस निकालना है और इंडक्टेंस में देखिए यहाँ पे आर वन है और आर वन क्या है, अननोन है, खुद अननोन है, तो कैसे वैल्यू निकलेगा। फिर क्या करना है, ये जो आपको आर वन का वैल्यू आया है, ये आर वन का वैल्यू इस यहाँ पे पुट कर दीजिए, यहाँ पे पुट कीजिएगा तो यहाँ से एल वन का वैल्यू ये निकल के आएगा। चलिए ये भी दिखाते हैं आपको, इसको देख लीजिए, लिख लीजिए, समझ लीजिए। अब क्या करना है, ये जो एल वन है उसमें आर वन का जो वैल्यू आया है फाइनली ये वाला इसको पुट कर दीजिए। तो L one equal to क्या हो जाएगा, आर वन बट्टे omega square R four C four है, आर वन इक्वल टू ये पुट कीजिए, क्या हो जाएगा, omega square R two R three R four C four square बट्टे ये कितना हो जाएगा? One plus omega square C four square R four square into this term omega square R four C four. देखिए ऊपर नीचे कटेगा, omega square omega square cut जाएगा, और क्या कटेगा? आर फोर आर फोर कट जाएगा, एक सी फोर इसका कट जाएगा, तो ऊपर में क्या बचेगा? R two R three C four बट्टे one plus omega square C four square R four square, L one equal to, देखिए यही आया ना, R two R three C four बट्टे one plus omega square R four square C four C four one plus omega square C four square R four square, यही आ गया। अब इसके जगह पे क्या लिख सकते हैं हम लोग? R two R three C four बट्टे one plus one by Q का होल स्क्वायर, क्योंकि क्यू इक्वल टू क्या आता है? One by omega C four R four है, तो यहाँ से one plus one by Q का होल स्क्वायर निकल गया। तो यहाँ से अगर क्वालिटी फैक्टर आप निकाल सकते हैं, इंडक्टेंस निकाल सकते हैं। अब इसमें देखिए आर वन जो इसमें ये सब नोन वैल्यू है, यहाँ से आपको क्या निकल जाएगा? एल निकल जाएगा। अगर क्वालिटी फैक्टर नहीं दिया हुआ है तो ये फार्मूला निकाल दीजिए, इससे आप निकाल लीजिए। तो यहाँ से हम लोग आर वन, एल वन और क्यू का वैल्यू निकाल सकते हैं। और फाइनली आपका आर वन एल वन का वैल्यू ये आ गया, क्यू का one by omega C four R four आ गया। नेक्स्ट हम लोग फेजर डायग्राम देखेंगे। अब ये देखिए, ये फेजर डायग्राम है, ये हे ब्रिज का फेजर डायग्राम है। अब चलिए इसको हम समझाते हैं पहले। देखिए रेसिस्टेंस के केस में क्या होता है, रेसिस्टेंस के केस में वोल्टेज और करंट ये जो है सेम फ़ेज़ में होता है, एक ही फ़ेज़ में होता है। वोल्टेज और करंट जो है रेसिस्टेंस में सेम फ़ेज़ में होता है, एक ही फ़ेज़ में होता है। वही इंडक्टर के केस में क्या होता है, इंडक्टर के केस में वोल्टेज जो है लीड करता है 90 डिग्री से। ये करंट हो गया, ये वोल्टेज हो गया, 90 डिग्री से वोल्टेज जो है लीड करता है। किसमें? इंडक्टर के केस में वोल्टेज लीड बाय 90 डिग्री, याद रखिए ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है, 90 डिग्री से लीड करता है। वही कैपेसिटर के केस में क्या होता है, कैपेसिटर के केस में वोल्टेज जो है लैग करता है करंट से 90 डिग्री से, 90 डिग्री से लैग करता है। कैपेसिटर के केस में वोल्टेज लैग होता है 90 डिग्री से करंट से। इंडक्टर के केस में वोल्टेज लीड करता है 90 डिग्री से करंट, ये इंडक्टर के केस में। और रेसिस्टर के केस में वोल्टेज और करंट जो है सेम फ़ेज़ में होता है। ये समझ गए। अब यहाँ पे देखिए ये जो डायग्राम है उसी की मदद से हम लोग फेजर डायग्राम को बनाए हैं।
अब यहाँ पे देखिए I one, I two, I three, I three और आई फोर करंट है, V one, V two, V three और we four voltage है। अब यहाँ पे देखिए, चलिए इसको हम समझाते हैं। एक कोई करंट आप रेफरेंस मान लीजिए, कोई भी I one, I two, I three, I four, I one हम लोग ले लिए, एक लाइन ले लिए I one. चलिए ये जो है I one है, I one है, I one है। अब देखिए यहाँ पे ये आई, इसमें जो करंट है वो I one है, तो रेसिस्टेंस आर वन है, तो आर वन के क्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, I one into R one, इसके क्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, I one into R one, और करंट क्या होगा इसमें, I one. तो रेसिस्टेंस के केस में क्या होता है, वोल्टेज और करंट क्या होता है, सेम फेज में होता है, सेम फेज में होता है। मीन्स आपका कोई पॉइंट होगा इसी पे होगा सेम फेज में। ये आपका सपोज कीजिए I one are one हो गया, क्या हो गया, I one are one. अब देखिए इसी के लिए यहाँ पे एल वन है, इंडक्टेंस है, और इंडक्टेंस क्या होता है, वोल्टेज जो है लीड करता है 90 डिग्री से, तो इंडक्टेंस का वोल्टेज क्या हो जाएगा, इंडक्टेंस के cross voltage I one, I one omega L one, voltage यही हो जाएगा ना, और करंट क्या होगा I one. इसमें जो ये वोल्टेज है ये क्या होगा, 90 डिग्री से लीड करेगा वोल्टेज। तो यहाँ देखिए यहाँ से 90 डिग्री से लीड कर गया ये I one omega L one, ये क्या हो गया, इंडक्टर के क्रॉस वोल्टेज हो गया, इंडक्टर के क्रॉस वोल्टेज हो गया जो कि 90 डिग्री से लैग लीड करेगा क्योंकि इंडक्टर है। अब देखिए दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वही we one हो जाएगा ना, क्योंकि we one equal to क्या ये होगा, इसके क्रॉस वोल्टेज प्लस इसके क्रॉस वोल्टेज, तो इसका जो रिजल्टेंट होगा वो क्या देगा, we one देगा। मीन्स अब यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, we one, और we one equal to क्या होता है, we to होता है। कब, जब नल कंडीशन होता है, इसमें कोई करंट नहीं पास करता है, डिटेक्टर से कोई भी करंट नहीं पास करता है, तो इसके बी और डी के क्रॉस जो पोटेंशियल होता है वो सेम पोटेंशियल होता है और इक्वल पोटेंशियल होता है, तो इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वही क्या होगा, इसके क्रॉस वोल्टेज हो जाएगा। Means V one equal to V two हो जाएगा। तो यहाँ पे V one equal to V two हो गया, ये रिजल्टेंट आ गया इसका। अब देखिए इसका काम हो गया ये आर्म का। अब are to ये वाला आर्म का देखते हैं, इसमें जो वोल्टेज, इसमें भी रेसिस्टेंस लगा हुआ है और इसमें जो वोल्टेज फॉलो करेगा वो क्या होगा, I two into R two, I two into R two होगा। और हम लोग अभी देखे हैं we one equal to क्या होता है, we to होता है। तो इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा, इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा आई टू के क्रॉस वो क्या होगा, I two into R two, तो ये क्या होगा, I two into R two होगा। तो we to क्या है, यहीं पे है, तो ये क्या होगा, यहाँ पे इसको इंक्रीज कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, I two Equal to I four यहाँ पे हो जाएगा, I two equal to I four हो जाएगा, I two equal to I four, और इसी पे होगा क्योंकि we to जो है ये, ये we to है, यहाँ पे जो वोल्टेज होगा I two into R two होगा और V one equal to V two है तो सेम फेज पे हो जाएगा ना, आई टू इक्वल टू क्या हो जाएगा आई फोर, और करंट जो है आई टू इसमें जो करंट है वही करंट इसमें भी आएगा, वही करंट आएगा ना, क्योंकि जब आपका डिटेक्टर में कोई भी करंट नहीं जाता है तो जो इसमें जो करंट होगा वही करंट इसमें भी आता है। तो I two equal to R four हो गया। अब देखिए ये आर्म का भी हो गया। अब देखिए आर थ्री है तो आर थ्री जो है इसमें क्या वोल्टेज आएगा, I three into R three, और I one equal to क्या होता है I three होता है, I one equal to I three होता है और आई टू इक्वल टू क्या है आई फोर है। उसी तरह V one equal to V two है और V three equal to V four है। अब देखिए यहाँ पे इसमें जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा I three into R three, और I one equal to क्या है I three है, मीन्स इसी में होगा आपका, इसी में होगा I one equal to I three है, I one equal to यहाँ पे I three कर लीजिए। अब देखिए इसमें जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा I three into R three, और इसमें रेसिस्टेंस है मतलब सेम फेज में होगा, रेसिस्टेंस है तो सेम फेज में होगा। तो यहाँ पे सपोज कीजिए ये आपका I three into R three है, सेम फेज में है, सेम फेज में रेसिस्टेंस है तो सेम फेज में हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इसका भी काम हो गया, अब ये बच गया C four into R four. तो यहाँ पे देखिए ये कैपेसिटेंस है, ये रेसिस्टेंस है, और कैपेसिटेंस में क्या होता है 90 डिग्री का लैग होता है। पहले कैपेसिटेंस का देख लेते हैं। तो देखिए अगर आप पहले रेसिस्टर का अगर देखते हैं आर फोर का देखते हैं तो we four equal to क्या हो जाएगा, we four equal to बताइए क्या हो जाएगा, V four equal to I four बटे ओमेगा सी फोर प्लस क्या हो जाएगा R four, R four means I, I four into R four हो जाएगा। ये रेसिस्टेंस के क्रॉस वोल्टेज हो गया we are, और ये हो गया V C, V C equal to I four बटे ओमेगा सी फोर हो गया, और we are कितना हो गया I four into R four हो गया। अब देखिए ये जो रेसिस्टेंस है वो क्या होगा, रेसिस्टेंस है मतलब वोल्टेज और करंट सेम फेज में होगा, सेम फेज में होगा। और आर फोर इक्वल टू क्या होता है I R four, I four equal to I two होता है। तो आई टू वाला क्या है I two equal to I four है, मीन्स इसी पे कोई पॉइंट होगा। तो यहाँ पे सपोज कीजिए ये आपका I four into R four है, अब हो गया। अब देखिए ये जो कैपेसिटेंस होता है वो क्या होता है 90 डिग्री उसका वोल्टेज जो है लैग होता है करंट से। तो ये आपका रेसिस्टेंस का है और यहाँ पे जो होगा 90 डिग्री का लैग करेगा, 90 डिग्री का लैग करेगा मीन्स ये यहाँ से 90 डिग्री हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, वोल्टेज लैग करेगा। तो ये जो बनाएगा कितना डिग्री 90 डिग्री बनाएगा। यहाँ पे भी 90 डिग्री का है, इंडक्टेंस इंडक्टर के लिए है, ये कैपेसिटर के लिए। और यहाँ पे क्या जाएगा आई फोर बट्टे ओमेगा सी फोर आ गया। ये किसके लिए, कैपेसिटेंस के क्रॉस वोल्टेज हो गया।
अब देखिए यहाँ पे ये आपका इतना आ गया। अब यहाँ से इसको कर दीजिए, ये इसके क्रॉस कितना हो जाएगा, ये और ये। अब देखिए ये यहाँ पे आई फोर आर फोर है और यहाँ पे आई फोर सी फोर है, तो इसके क्रॉस वोल्टेज क्या आ जाएगा, वी फोर हो जाएगा। और हम लोग जानते हैं V three equal to V four हो जाता है। इसके क्रॉस जो वोल्टेज आया, अब ये दोनों का जो रिजल्टेंट यहाँ पे ये कैपेसिटेंस का जो लैग कर रहा है वो, और यहाँ पे आपका रेसिस्टेंस का है, दोनों का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, वी फोर हो जाएगा, क्योंकि वी फोर इक्वल टू इसके क्रॉस वोल्टेज प्लस इसके क्रॉस वोल्टेज, तो यहाँ पे आपको वी फोर मिल गया और V three equal to V four है तो वी फोर मिल गया। अब जो है फाइनली वी एस सी जो है ई एम एफ वोल्टेज क्या मिल जाएगा, तो देखिए यहां से ये वी वन है, ये वी वन है और यहाँ पे ये V one equal to V two है, यहाँ पे V three equal to V four है, तो यहाँ पे टोटल वोल्टेज क्या हो जाएगा, V equal to V one plus V two, V one plus V three या V equal to V two plus V four हो जाएगा। ये यहाँ से आपको रिजल्टेंट मिल जाएगा, रिजल्टेंट वोल्टेज। तो ये आपका फेजर डायग्राम है, हम लोग ये डायग्राम की मदद से ही फेजर डायग्राम को बना लिए। नेक्स्ट हम लोग एडवांटेज देखेंगे। नेक्स्ट है advantage of Hay bridge. Hay bridge का क्या एडवांटेज है, तो पहला देखिए, it is suitable for measurement of high Q coil. Q greater than 10 होगा तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हे ब्रिज की मदद से सेल्फ इंडक्टेंस मेजर करते हैं। सेकेंड है क्वालिटी फैक्टर है जो सिंपल एक्सप्रेशन। क्वालिटी फैक्टर का जो एक्सप्रेशन है वो सिंपल है, Q is equal to one by omega R four into C four है, सिंपल एक्सप्रेशन है, ये भी एडवांटेज हो गया। नेक्स्ट है the bridge circuit requires only low value resistor R, R four. और इसमें जो है ये जो ब्रिज सर्किट है इसमें लो वैल्यू रेसिस्टर चाहिए आर फोर, तो ये भी क्या हो गया, इसका एडवांटेज हो गया। नेक्स्ट है disadvantage of Hay bridge. Hay bridge का क्या डिसएडवांटेज है, क्या खामियां है। The supply frequency should be known for finding the unknown parameter of R one and L one. जो सप्लाई फ्रीक्वेंसी है वो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि देखिए जब आप आर वन और एल वन निकालिएगा तो वहां पे ओमेगा टर्म आ जाता है, मीन्स फ्रीक्वेंसी आपको पहले से पता होगा तब आप उसका वैल्यू निकाल पाएंगे। तो फ्रीक्वेंसी जो है सप्लाई फ्रीक्वेंसी वो पहले से फाइंड होना चाहिए, पता होना चाहिए आपको, ठीक है। आर वन और एल वन निकालने के लिए आप एक्सप्रेशन में देख चुके हैं आर वन और एल वन के एक्सप्रेशन में। सेकेंड है it is not suitable for measurement of coils having Q less than 10। ये कॉइल क्यू का वैल्यू जो है लेस देन 10 मीन्स मीडियम, मीडियम क्यू कॉइल और लो क्यू कॉइल के लिए सूटेबल नहीं है, ये ओनली हाई क्यू कॉइल को मेजर करता है, तो ये भी इसका डिसएडवांटेज हो गया। Thank you for watching this video, thank you so much.